कुछ दिन व्यक्ति के जीवन में बहुत महत्पूर होते हैं और बहुत महनत के बाद वो दिन आते हैं ऐसा ही एक दिन कल आया कल से लेके अभी तक हजारों की संख्या में संदेश मिले आपके और टार्गेट वित आलोग ऑनलाइन इस्टिटूट का प्रतिय के व्यक्ति हमार पूरी टीम के सदस्यों को जैसे एक नई उड़ जाकल न मिली जब आपने सियर किया क्योंकि आपकी और हमारी महनत एकसास सफल होई थी जब सुपर्टेट की वैकेंसी आई तो आलोग सर के कुसर निर्देशन में उनके अनुसासन ने पूरी टीम ने बहुत अथक प्रिया आपको दूँगा आपके लिए एक पहार भी दूँगा और बताओंगा कि क्या आपको करना है सबसे पहले मैं संदीफ सर को आमंतरित करता हूं सर्थ आप सभी सफल हुए हैं इसकी धेर सारी सोग कामनाई सफलता का क्या अर्थ होता है इसको आप इससे में अनुभव कर रहे होंगे लेकिन कहीं से भी हम सभी और संस्थान आप से कहीं भी सफलता में आपने आपको अलग थलग महसूस नहीं कर रहा है हम सभी आपकी इस खुशियों को अपने साथ जोड़ कर देख रहे हैं मैं आप में से जितने भी हमारे साथ से जुड़े हुए थे चाहे हो डारेक्ट हमारी वैचेस में चाहे हमारे पब्लिक वीडियोस के माध्यम से मैं सभी को सो कामनाई प्रिसित करता हूँ साथ साथ मैं उन सभी सदस्यों को भी एक उनके अंदर एक उर्जा देनी की कोसिस करता हूँ जो लोग इस परिच्छा में सफल नहीं हो पाए अपने आपको किसी भी प्रकार से आप हतो साहिब महसूस मत करियेगा और फिर से एक नई उर्जा को केंद्रित करके जोटियेगा, मेहनत करियेगा आगे बढ़ियेगा, फिर से सफल होईएगा मैं आपको यही चीज़ आपके बताने के लिए मैं आपके साथ हूँ हमजा सर को मैं बुलाना चाहूँगा हमजा सर आएं और ओभी अपनी बातों को आपके साथ सेर करें थैंक यू रवी सर, थैंक यू संदीप सर और थैंक्स अल आप मैं स्टूडेंट्स जो भी सकसेस्फफुल होएं क्यूंकि आप ने सकसेस्फफुल होकर के यह बता दिया कि हमारी ट्रेशनिंग जो थी, वो कहीं ना कहीं meaningful रही है और हमने जो भी प्रयास किया जो भी कोशिश किया उसका result आपके through हमें भी मिला है obviously अगर आप सफल हुए हैं तो हम भी हुए हैं और ये कहने वाली बात नहीं है ये महसूस करने वाली बात है और हम सब ये महसूस कर रहे हैं एक छोटी सी बात करना चाहूंगा कि कोई भी सफलता कोई भी success last नहीं होती destiny नहीं होती और कोई भी failure किसी चीज़ का किसी रास्ते का अंत नहीं होता ठीक है तो जो सफल हुए हैं उनके लिए ये कहूंगा कि अब आपकी life का एक real exam शुरू हुआ है अभी तक तो जो exams आप दे रहे थे वो कहीं न कहीं किसी exam को qualify करने के लिए था लेकिन अभी जो आप exam देंगे वो आपकी real life का exam होगा जो दूसरों की life को बहुत ज़ादा effect करेगा तो उसकी तयारी में लग जाएए मैं इतना ही कहना चाहूँगा और इसके बाद मैं गौरफ सर से कहूँगा कि प्लीज गौरफ सर आईए और हमारे students का हमारे साथियों का उनका जो होसला उसे और बढ़ा आईए motivate करिए गौरफ सर प्लीज धनवा सर सरकारी नौकरी जिसको आपने और हमारी team ने एक सपने के तोर पर देखा था वाई सकारी नौकरी या एउन कहलीजेगा या सपना आपका पूरा हो गया और इस सपने को हासिल करने के लिए हमारी team आलोक सर और रवी सर के मारदरसन में जितनी महनत की गई उससे भी अधिक महनत आपके दुआ रखी गई तबी ये सपलता आपको अर्जित होई यही सुपामना करते हैं कि आपको जिस पत के लिए प्रभूने चुना है उस पर इमानदारी पूर्वक और सतनिष्टा के साथ आप आँगे बढ़िये और नए भारत का निर्मान कीजेगा अब मैं माईक देना चाहूंगा आपके सबसे प्रिये सर रवी सर को आईए रवी सर बाकी सदसों जो यहां पर उपस्तित नहीं है और उन्होंने आपको पड़ाया है मैं उन सभी के पृतिवी संवान प्रेसित करता हूं उन्होंने भी आपके साथ बहुत मेहनत की है अम्र 16 घंटे आपके साथ मेहनत की उस मेहनत का पड़ाम आज हमारे सामने आया है मैं हमेशा आपसे एक बात कहता हूं कि परिच्छा की खुबसूरती यही होती है कि कुछ लोग पास होते हैं कुछ लोग पास नहीं होते हैं लेकिन जो लोग पास नहीं हुए हैं उनको हतास होनी की ज़रूरत नहीं है ये कोई विजय और पराजय जैसे सब्दों से इसको लेके नहीं देखना चाहिए हम सब साथ ही है हम सब लोगोंने एक साथ कार किया है हम सब लोगोंने एक साथ मेनत किया है कुछ लोगों का समय आ गया था उन्होंने ज्यादा मेनत की वो सफल हो गया है सिता के साथ पुरी इमानदारी के साथ ये टीम दिन रात एक कर देगी आपको आपकी सफलतर तक पहुचाने के लिए इससे पहले जो किया है उससे बड़ा रिजल्ट हम लोग भविस्व में लेकर आएंगे आज उत्तर प्रदेश में टार्गिट वितालोग ऑनलान इंस्टि है लगभग लगभग बारा सो प्लस लोग हमसे अभी तक संपर कर चुके हैं जिनको जिला आवंटन हो गया है आपका जिला कौन सा है आप हमको मिठाई कब खिला रहे हैं या हमसे मिठाई खाने कब आ रहे हैं किस जिले में आपकी पोस्टिंग होई है आप हमको जरूर प् इस रिजल्ट के बाद आज खुसी महसूस कर रहा है, आज हमारी अजस्ट का माहल है, एक घंटे में 20-25-25-30-30 फोन आपके आ रहे हैं, ये आपका जो इसने प्रेव हमें मिल ला आ है, इसके लिए हम अभीबूत हैं, हम आलोकसर की तरफ से और पूरी टीम की तरफ से, पूरी तालोक ओनलाइन इस्टिटूट ने तै किया है, कि हम एक डॉकुमेंटरी बनाएंगे फिक्चर, और उसको अपने इस्टिटूट की सफलता की डॉकुमेंटरी नाम से अपलोड करेंगे, आप हमें, ये हमारा वाटसप नंबर है, इस वाटसप नंबर पे आप 2 मिन स्रीन डॉकुमेंटरी बनाकर आपकी सफलता की यात्रा को पूरे उत्तर प्रदेश में पबलिक कर सके, केबल वही व्यक्ति सामिलना हो, जो हमारे बैच में थे, बलकि आप जानते हैं, 75-80 वीडियो क्लासेज हम लोगों ने दिये थे, पूरा करेंट संस्थान की तरफ से आपका था जिससे आपको 35 में से 35% करेंट में मिले थे, जो भी लोग बैच से अलग भी हो और अगर उनके वो 75-80 वीडियो या वो करेंट अफियार्स अगर आपको लगता है कि उसने आपकी सफलता की यात्रा में भूमका निवाई है, आपके भी डिटेल्स का सादर स्वा ने आपके साथ महिनत की थी, तो आपके इनी कमेंट्स के और इनी डिटेल्स का हम इंतिजार कर रहे हैं, एक बहतरीन जो है उन डिटेल्स के साथ एक बहतरीन कारीकरम टार्गी बतालोग होना इन इस्टिट्यूट आजित करेगा, उनसे हम एक डॉकुमेंट्री आपकी फो आस होने की जरूरत नहीं है, उससे ज़्यादा मजबूती से हम आएंगे, इस्वर हमेशा मजबूत सेनाओं के पक्ष में होता है, इस्वर हमेशा मजबूत इरादों के पक्ष में होता है, इरादा मजबूत रखिये, आप विफल नहीं होंगे, हम लोग और नई उर्जा क साथ और जुटे हुए हैं इतनी बड़ी खुशी का दिने संस्थान के लिए संस्थान भी आपलों को कुछ देना चायता है कुछ लोगा सफल हुए हैं हम आपके साथ है सीटेट का बैज जिसको आप लोग जो है चाहरहें कि सीटेट का वेश संस्थान पढ़ा है मैं आज आप लोगों को ये बता रहा हूं संस्थान की तरफ से आलुक सर की तरफ से हमारी टीम की तरफ से सीटेट का बैच संस्थान द्वारा निसुल्क चलाया जाएगा सीटेट के बैच के लिए कोई भी फीस नहीं ली जाएगी जल्द ही आपकी हमें चिंता है सीटेट का बैच हम लोगों निसुल्क चलाने चलने हैं पूरा क्रेस कोर्स 25 तारिक के आसपा सीटेट का बैच आएगा आप सभी लोगों के साथ मैं इसी प्रकार खड़ा रहा होंगा सभी यही टीम पढ़ाएगी यही टीचर पढ़ाएगे और पू नहीं भी प्रवेश मत लिजेगा पूरा बैच मेरी तरफ से संस्थान की तरफ से आलोकसर की तरफ से आप सभी लोगों को पूरी टीम की तरफ से बिलकुल निसुल्क है आप बिलकुल भी परेशन मत होई है तो इस बार सीटेट पार करिए बिलकुल निसुल्क बैच के स्वादा नेककार इस दुनिया में कोई नहीं है आईए एक नए भारत का निर्मार करिए नए भारत के भविष्ट का निर्मार करिए और जो लोग रह गए हैं बोलो फिर तुरंट जुट जाएं यह यातरा समाप्त नहीं हुई है हम लोग जरूर सफल होंगे बहुत बहुत सुब कामना है दन्नबाद नमस्कार